आप फर्स्ट टाइम मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।
Hello friends, how are you? Welcome to Mr. Rahul EdTech channel for job updates. आज एक बहुत ही अच्छी Vacancy निकल के आई है BrahMos aerospace aerospace private limited के तरफ से। BrahMos the pride of the nation. Okay, एक गवर्नमेंट Permanent vacancy निकली हुई है यहाँ पे। BrahMos is an inter Indian Russian joint venture company है। इंडियन और रशियन के बीच में जो जॉइंट वेंचर कंपनी है, ठीक है, ये design development production and marketing of BrahMos supersonic cruise missile, ठीक है। तो आप ये जैसे समझ सकते हो पढ़ के कि यहाँ पे मिसाइल बनाई जाती है। Okay, BrahMos aerospace private limited में एक मिसाइल बनाई जाती है वहाँ पे। तो इसी कंपनी में बहुत ही अच्छी रिक्रूटमेंट निकली हुई है अभी। तो हम लोग देखेंगे, वन बाय वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। Various various types of post वगैरह हम लोग पूरा अभी डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले पोस्ट निकल के यहाँ पे सिस्टम इंजीनियर की। तो उसके लिए जो डिसिप्लिन्स लग रही है, क्राइटेरिया जो है एलिजिबिलिटी, वो है मैकेनिकल, ईसीई और ट्रिपल ई। ये तीन ब्रांच के लोग यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। फर्स्ट क्लास बीटेक मैकेनिकल, ठीक है, मैकेनिकल, ईसीई और ट्रिपल ई में आपका फर्स्ट क्लास होना चाहिए, मतलब सिक्सटी परसेंट के ऊपर आपका परसेंटेज होना चाहिए यहाँ पे, राइट। देन उसके बाद में आपको तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए कोई भी रेप्यूटेड कंपनी में, प्रोडक्शन में होना चाहिए या फिर production documentation in a computerised environment में, ठीक है। आपको तीन साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस होना चाहिए यहाँ पे। तो नंबर ऑफ पोस्ट जो सिस्टम इंजीनियर में निकल के आई है वो है एटीन, नौ मैकेनिकल के लिए है, प्लस नौ ईसी और ट्रिपल ई के लिए निकली हुई यहाँ पे। और जो आपका जॉब लोकेशन होने वाला है वो है हैदराबाद, नागपुर और पिलानी। तो पिलानी आपको पता ही होगा कहाँ पे, बिट्स पिलानी आपने कॉलेज का नाम सुना होगा, तो बस वहीं पे है पिलानी। देन नेक्स्ट पोस्ट निकल के यहाँ पे सिस्टम इंजीनियर के लिए मैकेनिकल, ईसीई और ट्रिपल ई के लिए। तो यहाँ पे भी आपको बीटेक और बीई फर्स्ट क्लास में होना चाहिए आपका बीटेक और बीई। और यहाँ पे भी आपको तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे लगने वाला है, ठीक है। तो कहाँ पे आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए तीन साल का? क्वालिटी अश्योरेंस में, quality control in a computerised organisation में आपको, ठीक है, रेपुटेड अपना रेपुटेड जो कंपनीज है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज, वहाँ पे आपको क्वालिटी एश्योरेंस, क्वालिटी कंट्रोल में आपका एक्सपीरियंस तीन साल का होना चाहिए। देन यहाँ पे पोस्ट निकल के आई है दो, मैकेनिकल के लिए दो निकल के आई है और दो पोस्ट है ईसीई और ट्रिपल ए के लिए। इसका भी जॉब लोकेशन होने वाला है हैदराबाद, नागपुर और पिलानी। देन नेक्स्ट पोस्ट निकल के आई, आई है यहाँ पे सिस्टम इंजीनियर की। तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट डिसिप्लिन होना चाहिए वो कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में होना चाहिए। तो इसका जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है यहाँ पे, यहाँ पे भी आपका कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में फर्स्ट क्लास होना चाहिए बी बी टेक में, अबव सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। और यहाँ पे भी तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताता हूँ one by one. Proficiency in C, C plus plus, Python, use of a design pattern and coding standard. तो आपको जैसे यहाँ पे C, C plus plus, Python में आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, और जो कोडिंग्स होते हैं उनमें भी आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। Then experience in G U I design with Q T and application design experience in Q G I S, A R C G I S में आपको एक्सपीरियंस यहाँ पे होना चाहिए तीन साल का। Then experience in preparing and formulating software life cycle document in I triple E format, ठीक है, इसमें भी आपको तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। Then experience in at least one S Q L and one no S Q L database में आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ पोस्ट निकल के आई है यहाँ पे सिस्टम इंजीनियर कंप्यूटर साइंस के लिए वो है दो, और लोकेशन सिर्फ यहाँ पे हैदराबाद होने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हैं प्लेस ऑफ पोस्टिंग है यहाँ पे हैदराबाद, नागपुर या फिर पिलानी में का वर्क सेंटर है, वहाँ पे आपको पोस्टिंग मिलने वाली है। देन इसका एज लिमिट होने वाला है फॉर्म भरने का 28 इयर्स होने वाला है। बॉर्न ऑन और आफ्टर 1 जून 1994, 1 जून 1994 या फिर उसके बाद के जो भी कैंडिडेट्स होंगे वो ये फॉर्म भर सकते हैं। देन आपको जैसे मैं बता दूँ इसका सैलरी क्या होने वाला है। सबसे पहले आप अपॉइंट हो गए एज अ इंजीनियर ट्रेनी, ठीक है, चार मंथ के लिए on job training on BrahMos work centre में। During the training period a consolidated stipend of fifty thousand per month. तो आपका जो चार महीने का जो ट्रेनिंग होने वाला है वहाँ पे आपको फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ दिया जाने वाला है। एज अ इंजीनियर ट्रेनिंग आप वहाँ पे ज्वाइन करोगे तो चार महीने के बाद में आपका जो ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद, बाद में आपका सिस्टम इंजीनियर का पोस्ट मिलने वाला है, वो भी परमानेंट पोस्ट होगा। उसका जो बेसिक पे होगा वो सिक्सटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड होने वाला है, ठीक है। तो आपका जो सी टी सी पर ईयर होने वाला है वो है सिक्सटीन अप्रोक्सीमेट सिक्सटीन लाख का होने वाला है। तो ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है और काफ़ी अच्छी सैलरी प्रोवाइड करने जा रही है आपको company. Sixty thousand seven hundred basic पे, उसके बाद में टी ए डी ए वगैरह सब मिलके आपका sixty lakh per year salary होने वाला है। तो आप जब हाउ टू अप्लाई के बारे में चलेंगे, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म को। सबसे पहले आपको ये जो वेबसाइट दी हुई यहाँ पे W W W BrahMos dot com slash career new P H P, यहाँ पे जाना है आपको, वहाँ से आपको एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। आपको पूरा वो जो एप्लीकेशन है वो फिलअप करना है और उसको आपको स्पीड पोस्ट या फिर कुरियर से आपको ये जो एड्रेस दिया हुआ है यहाँ पे आपको पोस्ट कर देना है, ठीक है। तो लास्ट डेट जो रहेगी इसकी एप्लीकेशन पोस्ट करने की वो है थर्टी जुलाई 2022 को आपको पोस्ट कर देना है। ओके, तो आपको वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ। तो take care, bye bye, see you, take care, bye bye.